हेलो एवरीवन, मैं हूँ Ruchi और DoitwithRuchi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी सूजी के उत्तपम बनाना। फिर आइए देखते हैं कैसे बनते हैं। सूजी के उत्तपम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधी कटोरी सूजी ली है और आधी कटोरी से थोड़ा सा कम दही लिया है और नमक डाल देंगे इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इनको अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे और इसको हम 20 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे, जिससे कि हमारी सूजी फूल जाएगी। अब उत्तपम बनाने के लिए हमें जो सब्जियां चाहिए वो देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का, इसको बारीक कट कर लिया है। टमाटर एक, धनिया पत्ता, अदरक एक इंच का टुकड़ा है, एक हरी मिर्च है, आधी शिमला मिर्च है, इसको भी बारीक कट कर लिया है। आठ दस CURRY LEAVES थी, इनको भी कट कर लिया है। अब एक बोल में हम अपनी सब्जियां डालेंगे। मैंने यहाँ पर प्याज डाल दिया है, टमाटर डाल दिया है और हम अपनी सारी सब्जियां डाल के और इनको, इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिर्च डाल दी, शिमला मिर्च है। अब हम इसमें धनिया पत्ता डालेंगे, CURRY LEAVES डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सब्जी हमारी मिक्स हो चुकी है। हम अपना बैटर देख लेते हैं। बैटर हमारा फूल चुका है, पर थोड़ा सा हमें गाढ़ा लग रहा है, इसीलिए हमने इसमें दो टेबलस्पून पानी और डाल दिया है। बैटर हमारा तैयार है। अब हम एक पैन रख देंगे गैस पे। पैन गरम हो चुका है, इसमें एक चम्मच ऑयल लगा देंगे। अब हम इसमें बैटर डालेंगे अपना। बस यहाँ पर बैटर डाल के इसको इवनली स्प्रेड कर देंगे, फैला देंगे इसको। अब हम इसमें अपनी सब्जियां डालेंगे ऊपर से, जो भी हमने सब्जियां तैयार की थी। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम अपने उत्तपम को सेकेंगे। अब इन सब्जियों को हम हल्के से प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये इसी में चिपक जाएंगी उत्तपम में। हम अपने उत्तपम को सेक लेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। अब एक तरफ से हमारा उत्तपम सीख चुका है। अब इसको हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए सेक लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब हम देख लेते हैं दूसरी तरफ भी हमारा उत्तपम सिक चुका है। बस उत्तपम बनके तैयार है। इसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और इसी सेम प्रोसेस से हम अपने बाकी के भी उत्तपम सेक लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।